नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे यूटूब चैनल एन्यू लाइव स्टाइल में तो दोस्तों आज तारिक है साथ नॉबंबर 2020 और आज मैं दिल्ली से निकला हूँ महदिपुर वाले बाला जी महराज के दर्शन करने के लिए तो पता निए इस कुरोना टाइम में वहाँ पर जाकर दर्शन हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे यह तो वहाँ जाकर ही पता लगेगा बीच में चोटा सा नजारा मिला जिसको मैंने कैप्चर कर लिए जो मुझे अच्छा लगा चलो तो पहुचते हैं महदिपूर वाले बाला जी महराज तो दोस्तों अब हम पहुच चुकी हैं यहां पर दर्शन के लिए तो मंदिर तो यहां पर सारा का सारा बंदियों रखा है खुला कुछ भी नहीं है देरे देरे पहुचते हैं आगे, सारा का सारा construction वर, under construction चलना है यहाँ पर जितने भी भगत लोग हैं, यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो बाहर से ही दर्शन हो रहे हैं यहाँ पर, अंदर एंटर्स नहीं है अब जो यह आप भीड़ देख रहे हैं यह कुछ भी भीड़ी नहीं है जो लोग यहां आ चुकर उनको पता है कि कितनी भीड़ होती हैं यहां पर तो यहां पताने किस प्रकार से दर्शन होंगे अच्छ इन्होंने यहां पर टीवी लगा रखा है कि यहां का कुछ ऐसा नजारा है यह हमारे राममंदीर यह राममंदीर यह बेह बंद है इसके बाहर स्क्रीन लगा रखी है तो दोस्तों यहां पर ऐसा माननेता है यहां पर ऐसे ही कि, कितना भी बड़ा भूत हो, जो भी है, उपरी बादा किसी बीटाप की उपरी बादा है, कुछ भी है, तो यहां पर आके वो सारी कि सारी दूर हो जाती है, बाला जी महराज में वो शक्ति है, देखे रहे होंगे आप, जितने भी लोग आगे बैठे हैं, कि जितने भी भूत प्रेत हैं सबको भगाने की शम्ता वो रखते हैं आज के इस कल्यूग में सिर्फ एक मात्र ये ऐसे ही भगवान है कि जो की धर्टी पर अमर है अब बाला जी महराज की आरती स्टार्ट हो चुकी है तो देखिए कि अधर्वार की जर्ट कि जर्टी भुल से्टीं के नदेवा है बहुल सेट शार्रेव ऑर्टी जर्टी जर्टी कि जर्टीन जर्टी जर्टी माराज जी की आर्ती लेने के बाद हम लोग यहां पर गोस्वामी मिस्ठान भंडार है जहां पर हम लोग आये चाय पीने के लिए कुल्ड़वाली चाय और भीया कि चाय नहीं कह सकते कि बहुत अच्छी बहुत ही अच्छी चाय बना ही इन्हों ने इसे पी के दो माइंड फ्रेश हो गया और आप सब जानते होंगे कि लगवाली चाय का मज़ाई अदा यहां चाय पीने के बाद फिर हम लोग निकले केस्ट हाउस की तरफ जिसका नाम था कलकत्ता धर्मशाला तो इन भाई साब से भी हमने थोड़ी बहुत बादचित की और इनके पास क्या क्या फैसिलिटी से हैं वो सब इनोंने बताई हमें कलकत्ता धर्मशाला के नाम से का सेवा सधन और यहां पर क्या क्या फैसिलिटी यह सगर तो यहाँ पर आप भूम चार्ज कि बताएंगे अगर आप कोई सिंगल रूम लेता है तो उसका क्या चार्ज है? सिंगल यह अपने पास डबल बैड है डबल बैड है कितने का जी वो? डबल बैड अच्छी में 500 अच्छी में 400 आच्छा यानि उसमें अराम से दो लोग सो सकते हैं दो लोग जो सोईंगे उसका जो चार्जिस है 400 अगर आप AC लेते हैं तो 100 अच्छी में और जुड़ जाएगा और जी अगर 6 लोग है या 4 लोग है उनके लिए? 4 बैड है 4 बैड है वो उसका क्या चार्ज है जी? 600 4 बैड का 600 रुपए है 100 रुपए अलग से AC की और अगर 8 बैड है तो? वो 6 बैड है 6 बैड 6 बैड का क्या चार्ज है? 800 रुपए 6 बैड का जैसे आप सुन जाए 800 रुपए इतना सस्ता आपने कभी देखा भी होगा कोई और रूम में भी आपको इतना सस्ता नहीं मिलेगा जितना सस्ता आपको यहां मिलेगा ठीक है और यहां पर रश किस दिन रहता सबसे ज़्यादा? आपको फिक्स के मिलेगा अच्छा अभी कोरोना काल से काम तो बहुत कम होगा कोरोना के वजासे भीया काम भी डाउन है बट ऐसा नहीं काम डाउन कब तक रहेगा करोना जीजन जायेगा काम में स्टाट हो जाएगा भगत हैं अपने भगवान के दर्शन करने आते ही रहेंगे प्रिण के बसता है आपके पास खाना बिना इसक्तिम सुईद्धा क्या प्लेट है खाने की? जी बहर के बहर कि 70 रुपई में इनके हाँ खुद की किचन सर्वीस जो की 70 रुपई में आप अनलिंटा पर बंदा खाना खा सकता है जैसे अँने आज यहां पर खाये भी है और मैं इनका जो तो मैंने यहां पर इनकी जो service देखी, room वगधर आपकाफी clean है, AC भी इनका काम कर रहा है, अलाकि हम ठंड में आयें, मैंने अच्छा लू करके दिखा कि हम काम कर रह रहे है, AC भी इनका चालू है, काम कर रहा है, TV भी इनके काम कर रहे है, और सबसे अच्छी बात है, यहां प जो गैस रूम है, सेवा सदन, कलकत्ता सेवा सदन यहां पर आईए और यहां पर इनकी महमान नवाजी का आनदिवर जोरू उठाईएगा तो यह सुबह सुबह हम आचुके हैं तीन पहाड पर काली माता जी के दर्शन करने के लिए और यहां का नजारा यहां से काफी सुन्दर दिखता है अनुमान जी की मूर्ति यहां से नेचे उतरते वक्त माता अंजिनी ने पर पुद्र हमान जी को अपनी गोदी में बैठा र यहां से हम बिल्कुल सीधा नीचे आएं पाला जी महराज के दुबारा दर्शन करने के लिए राम मंदिर सुबह मॉर्निंग के टाइम पर यहां पर है थोड़ा बहुत रश है और यहां से आगे हैं हम वापिस पहुचे कलकत्ता धरम शाला कुछ ऐसी दिखती इनके बाहर से यह हमारी कार और यहां से मैं अंदर जाते हुए यह भाई साफ सफाई कर रहे हैं यहां पर सुबह सुबह तो अंदर चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूं किस कमरे में हम ठहरे थे और कमरा कैसा है दिखने में इनके यहां पर यह मंदिर भी है इनके धरम शाला में जो किकाते सुंदर ह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इनका एड्रेस वगारा फोर नंबर वगारा दिये दुमा जिससे आप एडवांस बुकिंग भी करा सकती है यह रहा है इनका कमरा जिस कमरे में हम रुके थे दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें बोलो सिया पती राम चेंडर की जै कवन पुत अनुमान की जै बालाजी माराज की जै